कि यह गाईज कैसे आप सभी उम्मीद है सब अच्छे होंगे तो चलिए आज एक प्यारा सा और बहुत ही आसान तरीके से एक पैंटिंग डिजाइन बनाते हैं तो चलिए पहले डिजाइन बनाते हैं पैंसिल से उसके बाद इसे पैंट से बनाएंगे एक सिंपल सा डिजाइन हम यहां बनाए हुए हैं यदि आप चाहें तो अपनी मर्जी से कोई भी डिजाइन बना सकते हैं फिर उसे मेरे बताया हुए तरीके से आप पैंट करके एक खुबसूरत सरलू दे सकते हैं इस वीडियो में बहुत ही असान और बहुत ही खुबसूरत और जितने भी वीडियो हम डाले हैं उस सब वीडियो से अलग है यह पैंटिंग का डिजाइन है तो यदि वीडियो अच्छी लगे तो लाइक है, कमेंट और सेर अवस्य कर दिजिएगा और यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर हमें सपोर्ट कीजिए ताकि इसी प्रकार के वीडियो हम आपके लिए आगे अप्लोड करते रहें और यदि आपके मन में पेंटिंग से जुड़ा हुआ कोई सवाल है तो आप कमेंट बक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं आपको आपके प्रशनों का जबाब हवस्य मिलेगा और यदि आप बीगनर्स हैं तो हमारे सीरीज को फालो कीजिए और पूरे सीरीज में जितने भी वीडियो अप्लोड किये हैं पहले उसको देखिए और उसके बाद उसे कपड़े पे बनाईए क्योंकि बीना प्रेक्टिस कियें यदि आप चाहेंगे कि वीडियो देखकर हम पेंटिंग सीख जाएं तो यह इंपोसिबल है पहले वीडियो को देखिए और जिस तरीके से पेंटिंग किया गया है उस तरीके को अपनाते हुए आप खुद से कपड़े पे बनाईए और यदि आप मारे इन सारे वीडियो को फॉलो करते हैं और प्रेक्टिस भी करते हैं तो मेरा यकीन मानिए कुछी दिनों में आपको बहुत अच्छी से फैब्रिक पेंटिंग सीख जाएंगे फ्रेंट्स यदि आप इस पेंटिंग डिजाइन को सीखना चाहते हैं तो वीडियो को अंतक देखिए और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक वास्य कर दिजिए तो अब हमारा डिजाइन तयार है चलिए इसे पेंट करते हैं पेंट करने के लिए हमें सबसे पहले ग्रीन कलर चाहिए जिससे की हम लीफ बनाएंगे तो सबसे पहले लीफ को फील कर लेंगे ग्रीन कलर से पहले आउटलाइन करेंगे उसके बाद बीच वाले भाग में फील कर देंगे ग्रीन कलर ताकि हमारा पेंट बाहर ना निकले इस तरीके से पूरे लीफ को फील कर देंगे और थोड़े देल उसे सुखने देंगे तब तक चलिए दूसरा लीफ बना लेते हैं इसी प्रकार दूसरे लीफ में भी इसी प्रकार दूसरे लीफ में भी ग्रीन कलर फील कर लेंगे और ये फील किया हुआ लीफ जब तक सुख रहा है तब तक हम इसका डंठल बना लेते हैं इस डिजाइन में हम दो ब्रस का यूज़ किये हैं एक पें ब्रस फोर नंबर और एक फ्लेट ब्रस थी नंबर तो pen brush से हम setting देंगे और flat brush से पत्ते को feel करेंगे तो देखिए हम यह pen brush से बीच वाले part में white color से हलके हाथों से shade देंगे इस तरीके से बिल्कुल हलके हाथों से shade देंगे उपर के तरफ यह leaf बनाने का जो तरीका है बिल्कुल नया है यह तरीका हम आप लोगे साथ है किसी और वीडियो में share नहीं किये है अभी सोचे कि चलो इसमें इस तरीके से leaf बनाते है मैं कोशिस करती हूँ कि अपने हर वीडियो में कुछ आपको नया दूँ आप कमेंट करके बताइए कि आपको यह तरीका कैसा लगा देखिए बहुत ही प्यारा दिख रहा है यह leaf चलिए green part complete हो गया फ्लावर बनाते हैं सबसे पहले outline करेंगे इस तरीके से मैंने यहाँ पर महरून कलर लिया है आप चाहें तो कोई भी dark कलर ले सकते हैं और उपर से shade देंगे नीचे के तरफ इस तरीके से और नीचे white कलर फील कर देंगे इस तरीके से white कलर नीचे फील करेंगे उसमें जो थोड़ा लगा होगा हमारा dark कलर वो उसमें रहने देंगे ब्रस को धोयेंगे नहीं इसी तरीके से flower का दूसरा पीटल भी बनाएंगे इस ट्रॉक देते हुए यह सेड देते हुए यह धियान में रखेंगे कि सेड उधर ही देंगे जिधर flower का जो पीटल है वो मुडा होगा उधर ही मुडाते हुए सेड देंगे तो हमारा जो flower होगा उसका लुक अच्छा आएगा जैसे देखिए जिधर पीटल जुका हुआ है उधर ही जुका कर सेड भी देंगे इस तरीके से तो फ्रेंड्स हम सारे पीटल का प्रोसेस पूरा नहीं दिखा पाएंगे क्योंकि वीडियो काफी लंबा हो जाएगा बट आपको पूरा डिजाइन देखने को मिलेगा अंत में सो वीडियो को अंत तक देखिए तो आपको समझ में आएगा कि इस तरीके से अगर प्रेंटिंग करेंगे तो आउटपूट कैसा मिलेगा जाएग देखिखने को जार लंड़ में आपको तो आपको समझ ममें आपको एऽ को । geliyor पहाँ पहाँ झाल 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 तो चलिए अब बीच वाला पार्ट बनाते हैं इसे भी पहले आउटलाइन कर लेंगे और सेम प्रोसेस अपनाएंगे यहां भी झाल झाल तो फ्रेंड्स यह रहा इस डिजाइन का फाइनल लुक आप कमेंट करके बताएं कि आपको यह डिजाइन कैसा लगा फिर मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक आप हमारे वीडियोज को देखकर प्रेटिस करते रहें तब तक के लिए बाब बाई आप आप आप